Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आपने आलू के cutlets तो बहुत खाए होंगे। आज मैं आपको एक ऐसा healthy cutlets बनाना बताने जा रही हूँ जो कि कच्चे केले से बना हुआ है। जैसे कि आप जानते हैं, केला एक संपूर्ण आहार होता है। तो आज हम कच्चे केले से cutlets बनाएँगे जो बहुत ही healthy हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिए, इससे आपको मेरे द्वारा अपलोडेड लेटेस्ट रेसिपीज़ की जानकारी तुरंत मिल जाएगी। कच्चे केले के cutlets बनाने के लिए हमें चाहिए छः कच्चे केले, जिसे मैंने बॉईल कर लिया है, और दो मीडियम साइज़ के आलू, जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो में। और मसालों में हमें चाहिए आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच अमचूर पाउडर और एक इंच अदरक कसी हुई। बारीक कटा हुआ धनिया लेंगे और बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक चम्मच नमक या स्वाद अनुसार नमक, एक कटोरी कॉर्न स्टार्च जिसे अरारोट का आटा भी बोलते हैं, आधी कटोरी बारीक कटा हुआ प्याज और एक चौथाई कटोरी उबले हुए मटर और तेल फ्राई करने के लिए। अब हम एक बोल लेके उसमें बनानास की स्किन निकालते हुए सारे बनानास की स्किन निकाल के रख लेंगे। केले की स्किन निकालने के बाद हम आलू की भी स्किन निकालेंगे, आलू भी छील लेंगे इस तरीके से। आलू और केला दोनों ही छील चुके हैं। अब हम इसको साफ धुले हुए हाथों से मैश कर लेंगे या आप चम्मच से भी मैश कर सकते हैं। अच्छे से इनको मैश कर लिया है देखिए। इसके बाद हम इसमें डालेंगे कॉर्न स्टार्च या अरारोट का आटा, बारीक कटा हुआ प्याज, उबली हुई मटर, धनिया पत्तियाँ और हरी मिर्च कटी हुई। बाकी सारे मसाले अदरक, गरम मसाला, धनिया पाउडर और लाल मिर्च हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और इनको एक चम्मच से या हाथ से आप मैश कर लीजिए। सारों को मिक्स कर लेंगे, सारे मसाले को, और डोसा बना लेंगे एक। मिक्सचर हमारा एकदम रेडी हो चुका है। मैं हाथों को ग्रीस कर लूँगी ऑयल से। ऑयल से ग्रीस करने से हाथों में चिपकता नहीं है हमारे मसाला। अब हम इससे थोड़ा सा मिक्सचर निकाल के इसको कटलेट की शेप दूंगी, या आप कोई भी शेप जो आप चाहते हैं उस शेप का बना सकते हैं cutlets. और इसी तरह से हम दूसरा कटलेट भी बनाएंगे और सारे cutlets इसी तरह से हम बना लेंगे।
इन cutlets को हम शैलो फ्राई करेंगे पैन में। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं। पैन में हम ऑयल डाल देंगे। ऑयल को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें cutlets डाल के इसको सेकेंगे। सारे cutlets डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा ऑयल और डाल देंगे साइड से, जिससे चिपके नहीं। अब हम इसको एक साइड में अच्छे से पकाएंगे, तेज़ आंच में इसको पकाएंगे। देखिए खिसकने लगे हैं तो इसका मतलब हमारी नीचे की साइड सिक चुकी है। अब हम इनको टर्न कर लेंगे। वन बाय वन हम इनको सबको टर्न कर लेंगे। सारे cutlets या टिक्कियों में हम थोड़ा थोड़ा ऑयल डाल देंगे, जिससे नीचे से नहीं चिपके। ये सारी टिक्कियाँ या cutlets हमें तेज़ आंच में ही सेकने हैं। अब इनको सारी टिक्कियों को थोड़ा थोड़ा हम प्रेस करते रहेंगे, जिससे कि ये नीचे से अच्छे से सिक जाएं, दूसरी साइड से भी अच्छे से सिक जाएं। अब हम इन cutlets को हिला के देखेंगे। देखिए नीचे से खिसक रही हैं तो इसका मतलब ये अच्छे से सिक गई हैं। देखिए अच्छे से सिक चुकी हैं, आपको दिख रहा होगा। इसी तरह से हम दोनों साइड को ऐसे ही दबा दबा के इनको प्रेस करते हुए सेक लेंगे सबको। आप देख सकते हैं किनारे से थोड़ा सा वाइट वाइट दिख रहा है, तो हम इसको दूसरी साइड भी पलट के अच्छे से सेकेंगे दबा दबा के। आँच को मीडियम तेज अपने अकॉर्डिंग करते हुए हम ये सारी टिक्कियों को सेक लेंगे। देखिए हमारी टिक्कियाँ सारी अब तैयार हो चुकी हैं। एक प्लेट में नैपकिन रखते हुए हम इसको निकाल लेंगे सारी टिक्कियों को इस तरह से। गर्मा गर्म healthy cutlets रेडी हो चुके हैं। आप इसे गरम गरम ही खाइए तो बहुत टेस्टी लगता है। मैं इसे धनिया की चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ। आपको ये रेसिपी कैसे लगी अपने अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए, और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जल्दी नई वीडियो के साथ आपसे फिर मिलेंगे, तब तक के लिए bye bye and thank you.